So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में TATA POWER को लेकर काफ़ी कुछ बातें हम करेंगे, तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल The Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। साथ ही आप हमारे telegram चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ पर आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट जरूर कर लेना। तो वीडियो की शुरुआत TATA POWER के यहाँ पर कहाँ पे क्लोजिंग मिली है और कैसे रिटर्न्स देखने को मिले हैं उससे करेंगे। TATA POWER में अगर आप देखोगे तो तीन सौ छियालीस रुपये पचासी पैसे के लेवल पे आज हमें क्लोजिंग दी। छः रुपये पैंसठ पैसे के अराउंड अगर आप देखते हो तो स्टॉक में शानदार रिटर्न हमें देखने को मिले। 1.95% के बेसिस पे एक बड़ी ग्रोथ हमें यहाँ पर देखने को मिली है। और वहीं अगर देखें टाटा की ओर से कई बड़े इन्वेस्टमेंट किए जा रहे हैं और यही अगर देखा जाए तो प्रधानमंत्री के सामने, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सामने भी उनकी ओर से एक बड़ी अनाउंसमेंट की है, चेयरमैन ने एक बड़ी अनाउंसमेंट यहाँ पर कर दी है। तो इन सब चीज़ों के चलते अगर देखें तो TATA POWER में काफ़ी बड़ी बढ़त हमें देखने को मिल रही है। बैक टू बैक स्टॉक अगर देखोगे तो काफ़ी अच्छे रिटर्न्स हमें दे रहा है। TATA POWER में अगर देखो तो आज बिल्कुल अच्छे रिटर्न्स देखने को मिले, पिछले पाँच दिनों में भी अच्छे रिटर्न्स थे बट कुछ फ्लक्चुएशंस थे। और वही अगर देखें आज इसमें एक बड़ी न्यूज़ यह आ रही है कि यहाँ पर जो टाटा ग्रुप है, टाटा ग्रुप के जो चेयरमैन है उनकी ओर से कहा गया है कि ये 20 gigawatt lithium ion storage battery factory बनाने वाले हैं गुजरात में। तो यहाँ पर अगर देखें आने वाले दो महीनों के अंदर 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 यहाँ पर ये पूरी चीज़ें कंप्लीट हो जाएगी। सो यहाँ पर 20 गीगावाट लिथियम बैटरीज को बनाने के लिए एक बड़ा अनाउंसमेंट यहाँ पर किया जा रहा है और इसका सीधा सीधा इम्पैक्ट पड़ता है TATA POWER के ऊपर, क्योंकि TATA POWER अगर देखें ईवी के, यहाँ पर अगर देखें ईवी के सेक्टर में काफ़ी इंपॉर्टेंट शेयर्स आजकल बन गया है, रिन्यूएबल एनर्जी में काफ़ी हद तक एक आईएमपी स्टॉक बन गया है। और वही अगर देखें यहाँ पर साथ ही जो टाटा ग्रुप के चेयरमैन हैं चंद्रशेखरन की ओर से ये अनाउंसमेंट किया गया है कि यहाँ पर गुजरात समिट जो आज हुआ है, गुजरात VIBRANT SUMMIT, तो उसमें इनकी ओर से अनाउंसमेंट किया गया है कि आने वाले टाइम में फरवरी के अंदर अंदर वो यहाँ पर सेमीकंडक्टर जो फैक्ट्री है उसको भी यहाँ पर डेवलप करने वाले हैं। वही अगर देखें एक काफ़ी बड़ी अनाउंसमेंट इनकी ओर से की गई है। और एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ अगर मैं बताऊँ तो Tata Power renewable energy to invest seventy thousand eight hundred crore in Tamil Nadu. तो 70,800 करोड़ का इन्वेस्टमेंट ये तमिलनाडु में करने वाले हैं, तो ये भी एक बड़ी पॉजिटिव चीज़ यहाँ पर सामने आ रही है। तो तमिलनाडु में अगर देखें तो कई बड़ी कंपनीज़ की ओर से कई बड़े इन्वेस्टमेंट किए जा रहे हैं। हाल ही में अगर देखें मुकेश अंबानी की ओर से भी एक बड़ा अनाउंसमेंट किया गया और साथ ही यहाँ पर रिन्यूएबल एनर्जी में TATA POWER भी एक बड़ा इन्वेस्टमेंट कर रही है। तो ये एक बड़ी चीज़ यहाँ पर हमें देखने को मिल रही है। तमिलनाडु गवर्नमेंट के साथ इनकी ओर से काफ़ी बड़ी डील जो है यहाँ पर साइन कर ली गई है। तो ये भी जो है एक पॉजिटिव न्यूज़ यहाँ पर देखने को मिलती है। इस न्यूज़ का भी इसके ऊपर काफ़ी बड़ा पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ने वाला है।
तो बिल्कुल TATA POWER में तो पिछले कुछ टाइम से अच्छी बढ़त है ही है। एक महीने में बढ़त अगर आप देखोगे तेरह रुपये बीस पैसे तक ये स्टॉक बढ़ा है। छः महीने में एक सौ इक्कीस रुपये पैंतीस पैसे के अराउंड तक की रिटर्न है और एक साल में एक सौ इकतालीस रुपये। तो कंसिस्टेंसी के साथ ग्रोथ यहाँ पर शेयर में आप देखोगे तो नज़र आ रही है। और वही अगर देखें आज ही अपना नया फिफ्टी वीक का हाई भी लगा देता, बट थोड़े समय रह गया है। आज के हाई की अगर बात करें तो three forty eight point seventy five rupees के अराउंड का हाई आज हमें नजर आता है और जो इसका फिफ्टी टू वीक्स का हाई है वो है तीन सौ उनपचास रुपये सत्तर पैसे का। तो ये कुछ चीज़ें हमें देखने को मिलती है और कई बड़े फर्म्स जो है अपने टारगेट इसमें बढ़ा रहे हैं। और बिल्कुल यहाँ पर अगर देखें जो ब्रोकरेज फर्म है एन टी क्यू, तो उनकी ओर से भी यहाँ पर बिल्कुल बाय रेटिंग दी जा रही है और इनकी ओर से जो टारगेट यहाँ पर हमें दिए जा रहे हैं वो चार सौ पचास रुपये के अराउंड तक के हैं। तो बिल्कुल चार सौ पचास रुपये का टारगेट यहाँ पर दिया जा रहा है एन टी क्यू की ओर से। तो ये काफ़ी बड़ी न्यूज़ है और बिल्कुल ये भी एक पॉजिटिव न्यूज़ है टाटा के लिए। तो यहाँ पर इसकी वजह से भी स्टॉक में अगर देखें तो पॉजिटिव रेटिंग यहाँ पर जो मिली है उसकी वजह से भी स्टॉक पे काफ़ी हद तक पॉजिटिव इम्पैक्ट हमें देखने को मिल रहा है, काफ़ी हद तक पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ा है। तो काफ़ी बड़े फर्म्स की ओर से भी पॉजिटिव रेटिंग इस पर्टिकुलर शेयर में दी जा रही है, इसके ऊपर भी आप ध्यान दे सकते हो। और वॉल्यूम की अगर बात कर लें, कम, कल के कंपैरिजन में वॉल्यूम आज सेम ही है, बट आज का जो ट्रेड वैल्यू और कॉम्बिनेंट डिलीवरी हो वो यहाँ पर थोड़े उनमें डिफरेंस रहेगा। कल का जो वॉल्यूम था वो दो करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू था और 46 लाख के अराउंड तक का कॉम्बिनेंट डिलीवरी हमें कल देखने को मिला। और आज के वॉल्यूम की अगर बात कर ले तो दो करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू आज हमें स्टॉक में देखने को मिल जाता है। वही हम बात कर रहे हैं जो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े हैं उनकी भी अगर मैं बात कर लूँ तो पॉजिटिव रेटिंग यहाँ पर हमें देखने को मिल रही है। कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों की अगर बात की जाए तो इसमें आप क्लियरली देख सकते हो हंड्रेड परसेंट लोगों की ओर से स्टॉक में बाय की रेटिंग दी जा रही है, बाय करने के लिए यहाँ पर कहा जा रहा है। तो ये एक पॉजिटिव चीज़ यहाँ पर हमें देखने को मिलती है। तो काफ़ी अच्छी रेटिंग यहाँ पर हमें इस पर्टिकुलर शेयर में देखने को मिल रही है और इसका इम्पैक्ट स्टॉक के ऊपर पड़ेगा। और शेर खान की ओर से भी अगर देखें हाल ही में यहाँ पर सॉरी चौदह दिसंबर को भी एक पॉजिटिव टारगेट दिया गया था। शेर खान की ओर से क्लियरली कहा गया था कि स्टॉक में आप बाइंग की ओर जा सकते हो और TATA POWER में तीन सौ नब्बे रुपये का यहाँ पर टारगेट इनकी ओर से दिया गया था। तो ये भी एक पॉजिटिव चीज़ हमें देखने को यहाँ पर मिल जाती है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो यहाँ पर नज़र आ रही है TATA POWER में। और इसके लेवल्स क्या कहते हैं, लेवल्स भी काफ़ी हद तक इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो लेवल्स को लेकर भी हम काफ़ी कुछ चीज़ें हैं जो डिस्कस यहाँ पर करेंगे। तो TATA POWER को यहाँ पर हम सर्च कर लेंगे और TATA POWER के लेवल्स को हम पहले फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर देखेंगे कि स्टॉक फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर किस तरीके से परफॉर्म कर रहा है, क्या लेवल्स हैं और कल क्या टारगेट हमें देखने को मिल सकता है।
तो कल के लिए भी आप पॉजिटिव रहो, कल के लिए भी यहाँ पर स्टॉक में बड़े मोमेंटम एक्सपेक्टेड एक्सपेक्ट आप कर सकते हो। शेयर में थोड़े बहुत अपसाइड डाउन मोमेंटम आज देखने को मिले तो आज किस तरीके से स्टॉक ट्रेड कर रहा था वो मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ। तो पहली बात तो स्टॉक में आज एक बड़ा मॉर्निंग में एक मोमेंटम हमें देखने को मिला, फिर उसके बाद स्टॉक में आप देख सकते हो एक बड़े मोमेंटम के बाद सडन एक फॉल आया और इसी पॉइंट से ऊपर की ओर गया। फिर यहाँ पर अगर देखें स्टॉक में यहाँ से गिरावट रही और यहाँ से इस पॉइंट से भी गिरावट रही, तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट हमारे लिए बन गया था। और वही अगर देखें ऊपर से स्टॉक में बिल्कुल एक रिजेक्शन मिलने के बाद स्टॉक जो है डाउन साइड की ओर आया और जिस पॉइंट पे पहले सपोर्ट लेके ऊपर की ओर गया था उसी पॉइंट पे स्टॉक ने अगेन एक सपोर्ट लिया। अगेन सपोर्ट लेके स्टॉक ऊपर की ओर जा रहा है और ऑलरेडी हमें दो रिजेक्शन ऑलरेडी ऊपर से मिल गए थे दो बार, तो एक अच्छा पॉइंट यहाँ पर हमें देखने को मिला और जैसे ही स्टॉक ने ब्रेकआउट दिया वैसे ही अच्छे रिटर्न देखने को मिले। तो कल के लिए आप पॉजिटिव रहो, कल के लिए भी अच्छे रिटर्न यहाँ पर आपको मिल सकते हैं। स्टॉक में अगर देखें तो ऊपर ए लेवल आपको ध्यान में रखना है। इस लेवल की अगर मैं बात करूँ तो कल के दिन अगर इस लेवल को इसने ब्रेक कर दिया तो यहाँ से अच्छे पॉइंट देखने को मिल सकते हैं। और साथ ही ये वाली ट्रेड लाइन को भी आपको ध्यान रखना है, एक सपोर्ट का काम कर रही है ये पर्टिकुलर ट्रेड लाइन। और यहाँ पर भी आप देखो तो स्टॉक में पहले तो ऊपर से गिरावट हमें देखने को मिली, इस पर्टिकुलर रेंज से भी स्टॉक ने रिजेक्शन लिया और यहीं पे ब्रेकआउट भी दिया। ब्रेकआउट के बाद यहाँ पर थोड़ा ही साइडवेज चल रहा है, एक रेंज में फंसा हुआ है। और कल के दिन अगर इसने इस रेंज को ब्रेक किया तो स्टॉक में यहाँ से अच्छे मोमेंटम देखने को मिल सकते हैं, एक बड़े टारगेट यहाँ पर स्टॉक में हम एक्सपेक्ट यहाँ पर कर सकते हैं। अच्छे रिटर्न यहाँ पर आने वाले टाइम में हमें देखने को मिल सकते हैं गाइस। और वही अगर देखें ऊपर के लेवल्स की अगर मैं बात कर लूँ तो ऊपर आपका जो टारगेट है वो इसके अराउंड का रह सकता है। थ्री फिफ्टी रुपीज़ के अराउंड जाने की पूरी कोशिश यहाँ पर इस पर्टिकुलर स्टॉक की ओर से की जा सकती है। तो इस चीज़ के ऊपर भी आप फोकस रखो और बिल्कुल बड़े फर्म्स की ओर से भी कई अच्छे टारगेट्स दिए जा रहे हैं, तो उसके पीछे भी रीज़न ही होगा। यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ से स्टॉक बिल्कुल इस रेंज के ब्रेकआउट के बाद ही ऊपर की ओर जाने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखो तो कहीं ना कहीं इस पॉइंट से पहले भी स्टॉक में गिरावट रही और यहाँ से भी गिरावट रही, तो ये शेयर इस रेंज को ब्रेक करने की यहाँ पर पूरी तरीके से कोशिश करने वाला है। इस चीज़ के ऊपर भी आपको यहाँ पर ध्यान रखना चाहिए। और यहाँ पर आने वाले टाइम में बड़े टारगेट्स भी आप इसमें एक्सपेक्ट कर सकते हो, बड़े टारगेट भी इसमें अचीव हो गए। ऑलरेडी कई बड़ी रेंज हम इसमें देख चुके हैं और यहाँ पर ऑलरेडी ऑल टाइम हाई के नियर ट्रेड कर रहा है। तो यहाँ पर बिल्कुल आप पॉजिटिव रहो, TATA POWER में आने वाले टाइम में अच्छे रिटर्न यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर TATA POWER को लेकर काफ़ी कुछ हमने बातचीत कर ली है। स्टॉक में अगर देखें अच्छे रिटर्न्स भी आज देखने को मिले और टाटा के कई सारे शेयर्स जो हैं आज पॉजिटिव रहे हैं और कल भी पॉजिटिव रिटर्न हमें इन स्टॉक्स में देखने को मिल सकते हैं। तो पॉजिटिव आप रह सकते हो। I hope video आपको हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। और एक इंपॉर्टेंट चीज़, अगर आप कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो इन शेयर्स की ओर, इन शेयर्स में इन्वेस्टमेंट करने से पहले इनका एक बार एनालिसिस भी करना, फिर ही इन स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना। Thank you.